हेलो दोस्तों टेकनिक यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है आज की वीडियो आपके लिए इंटरस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Amazon Prime के मोबाइल सब्सक्रिप्शन को अपने लैप्तॉप या कंप्यूट में बड़ी आसानी से चला पाएंगे और उसका जो सारा कंटेंट है वो आप अपने लैप्तॉप कंप्यूटर पे देख पाएंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें क्य तो यहां डाउनलोड ब्लू स्टेक्स पर क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा तो आप थोड़ा नीचे आएंगे तो आप देखेंगे यहां पर दो वर्जन है 32-bit और 64-bit अब आपका कंप्यूटर कौन से बिट का है वो कैसे चेक करेंगे तो टेक्स्ट्रॉप पर आना है और इस पीची या माई कंप्यूटर का राइट क्लिक करके उसकी प्रॉपर्टीज चेक करनी है यहां पर आप देखेंगे 64-bit होगा या 32-bit होगा तो मेरा 64-bit है तो मैं यहां से 64-bit की फाइल डाउनलोड करूँगा आप देख सकते हैं फाइल आटमेटिक डाउनलोड हो गई है अब मैं यहां से शोवें फोल्डर करके इस फाइल को रन करता हूँ इंस्टॉल नाउ इंस्टॉल के टाइम आपके लैक्टॉप या कंप्यूटर में इंटरनेट होना चाहिए इसका ध्यान रखें क्योंकि कुछ फाइल्स डाउनलोड होगी तो आप देख सकते हैं यहां फाइल्स डाउनलोड हो रही है इंस्टॉल होने के बाद आपके सामने असा इंटरफेस आएगा तो अब आपको प्ले स्टॉर पर जाना है और यहां पर साइन इन करना है कोई सी भी मेल आईडी से आप इसे साइन इन कर सकते हैं साइन इन करने के बाद आपको इसके सेर्चिंग बार में लिखना है Amazon Prime उसके बाद इसे इंस्टॉल कर लेना है फिर इसे उपन करना है और यहाँ पर जिस मोबाइल नंबर से आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा है उस नंबर से यहाँ पर लॉग इन करना है आपको और फिर आप कोई से भी कंटेंट को जो Amazon Prime पर है उसको अपने लाप्टाप कम्पूटर पर आसा नहीं से देख पाएंगे वो भी फॉल स्क्रीट में है अच्छी क्वालिटी जे साथ आप यह देखना चाते हैं कि Amazon Prime के सब्सक्रिप्शन को जो कि मोबाइल का सब्सक्रिप्शन होता है उसको TV पर कैसे चला है स्मार्ट TV पर तो उसके भी मैंने वीडियो बना रखी है उसके वीडियो आपको उपर आई बटन पर मिल जाएगी आप उसे महां से जाके देख सकते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रू करना क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही आपके लिए बटना तो थांक्स वर वाचिंग दिस वीडियो